हेलो बच्चों बच्चों हमारा चैप्टर शुरू है biotechnology principle and process. उस चैप्टर में हमने जो लास्ट टॉपिक पे बात की थी वो थी tools for R D N technology. उसमें भी हमारी, अ, हमारा जो डिस्कशन शुरू है वो शुरू है रिस्ट्रिक्शन एंजाइम को लेके। मैंने आपको मीनिंग समझाया था what is restriction enzyme. उस एंजाइम ने हमने, अ, न्यूक्लियस की बात की थी, उसमें एक्सोन्यूक्लियस, एंडोन्यूक्लियस और रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस की बात की थी। मैंने आपको समझाया था कि what is palindromic sequence क्या रहता है तो ओके, अ, उसमें हमने, अ, इको आर वन का एग्जाम्पल लिया था नॉमेनक्लेचर को लेके, मतलब जो रिस्ट्रिक्शन एंजाइम रहते हैं उनके नॉमेनक्लेचर के रूल्स क्या रहते हैं वो भी हमने बात की थी। उसके बाद बच्चों हमने आर डी एन टेक्नोलॉजी को किस तरह परफॉर्म किया जा सकता है वो भी हमने डिस्कशन किया था। ओके, उसमें 11.1 ये भी एक डायग्राम थी, 11.2 वो भी एक डायग्राम थी, मतलब उसमें दो डायग्राम हमने क्लियर किए थे। उसमें हमने स्टिकी एंड की भी बात की थी उस डायग्राम के दौरान। अभी जो हमें बात करनी है वो लास्ट टॉपिक है उस रिस्ट्रिक्शन एंजाइम को लेके, और वो टॉपिक का जो नाम है वो है separation and isolation of DNA fragments. इसमें हमें डीएनए के जो फ्रैगमेंट्स रहते हैं उनको सेपरेट करना है, उसके बाद उनको आइसोलेट करना है। ऐसे दो टेक्निक करनी है। पहले तो आप डीएनए के जो फ्रैगमेंट्स है उसको सेपरेट करो, बाद में तो उसको आप आइसोलेट करो। इसके लिए हमें जो प्रोसेस देखनी है आज उसका नाम है gel electrophoresis. Gel electrophoresis देखिए होता क्या है। ये डीएनए है और इस डीएनए के हमने फ्रैगमेंट्स किए, और आप जानते हैं डीएनए के फ्रैगमेंट्स हम करते हैं रिस्ट्रिक्शन एंजाइम से। तो यहाँ पे हमने डीएनए के जब फ्रैगमेंट्स किए तो फ्रैगमेंट्स का जो लेंथ है वो अलग-अलग है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे अलग-अलग फ्रैग-, अलग-अलग लेंथ के फ्रैगमेंट्स आपको दिख रहा है। कुछ बड़े लेंथ के फ्रैगमेंट्स है, कुछ छोटे लेंथ के फ्रैगमेंट्स है। अब ये जो आप फ्रैगमेंट्स देख रहे हैं इन्हीं को हमें सेपरेट करना है। मतलब जो, अ, जिसकी लंबाई ज़्यादा है वो डीएनए फ्रैगमेंट्स हमें अलग करने हैं, जिसकी लंबाई काफ़ी स्मॉलेस्ट है, ओके, ऐसे डीएनए में अलग करना है। तो we have to separate the DNA fragments by using gel electrophoresis. Okay, तो स्टार्ट करते हैं Gel Electrophoresis प्रक्रिया। इस प्रक्रिया के लिए हमारी जो रिक्वायरमेंट है वो रिक्वायरमेंट समझिए कि इसके लिए हमें क्या-क्या लग सकता है। पहले तो एक वहाँ पे, अ, ये प्रक्रिया करने के लिए हमें एक सॉकेट लगता है, मतलब एक ट्रे लगता है। ओके, एक कास्टिंग ट्रे होता है, वो हमने लेना है। तो पहले बात हम ट्रे को लेंगे। दूसरा, इसे परफॉर्म करने के लिए जेल की ज़रूरत है और उसमें एक अगारोस जेल होता है। अगारोस जेल, अगारोस जेल जो है वो एक नेचुरली मिलने वाला जेल है जो हमें समंदर के अंदर जो वीड्स पाई जाती है वहाँ से मिलेगा। अगारोस जेल केमिकल कंपोजिशन में वो होता है, it's a polysaccharide. ये पॉलीमर होता है एक प्रकार का, नेचुरली ऑकरिंग पॉलीमर है सी वीड से। और इस जेल की खासियत ये है कि ये जेल जो है इसके अंदर पोरोसिटी ज़्यादा है, मतलब उसमें बहुत सारे पोर्स होते हैं और उसी पोर्स का यूज़ करके हमें सेपरेशन करना है डीएनए का। तीसरी बात, यहाँ पे हमें बैटरी की ज़रूरत होगी क्योंकि यहाँ पे इलेक्ट्रिक करंट का यूज़ किया जाएगा। इलेक्ट्रिक करंट के हिसाब से ही इसको नाम दिया है इलेक्ट्रोफोरेसिस। इलेक्ट्रोफोरेसिस, इलेक्ट्रिक करंट का यूज़ करके आप इस प्रक्रिया को कंप्लीट कीजिए। ओके, तो ये रही हमारे रिक्वायरमेंट्स। और हमारे जो डीएनए के जो फ्रेगमेंट्स हैं वो तो वहाँ पे रहने वाले हैं। ओके, इनके अलावा, इनके अलावा जो क्वेश्चन पूछा जाएगा वो यहाँ से आएगा, मतलब आ सकता है। आ, इनमें केमिकल कंपोजिशन, इसमें केमिकल यूज़ होता है, उसको स्टेन कहते हैं अपन। आ, इसका नाम है E T B R. E T B R दिया है एन सी ई आर टी के अंदर। ई टी बी आर को हम कहते हैं इथिडियम ब्रोमाइड्स, इथिडियम ब्रोमाइड। और उसी के साथ वहाँ पे हमें यूज़ करना है यूवी लाइट, अल्ट्रावायलेट लाइट्स। तो ये हमारा रिक्वायरमेंट रहेगी। ट्रे होगा, उसके बाद में अगारो जेल होगा, बैटरी है, डीएनए फ्रैगमेंट्स है, ई टी बी आर है, यूवी लाइट है। तो आप इन दोनों को अच्छे से याद रखो, ई टी बी आर और यूवी लाइट को। अब हम शुरू करते हैं इस प्रक्रिया को, that's gel electrophoresis. तो इसमें अगारोज जेल होने की वजह से हमने शुरू में इसको कहा जेल, इलेक्ट्रिक करंट होने की वजह से हमने कहा इलेक्ट्रो, और डीएनए जो होते हैं वो प्रॉपरली उस अगारोज जेल के अंदर जो होल्स है उसकी वजह से प्रॉपरली सेपरेट होता है, इसलिए इसका नाम है इलेक्ट्रोफोरेसिस। तो agarose gel that is gel, electrophoresis मतलब इलेक्ट्रिक करंट के हिसाब से वहाँ पे होगा डीएनए सेपरेशन। और मैं और एक आपको चीज़ यहाँ पे एक चीज़ क्लियर करवा दूँ कि डीएनए जो सेपरेट होता है इस प्रक्रिया में वो उसके साइज़ के हिसाब से होता है। So separation of the DNA based on their size. Okay, देखते कैसे। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे वो ट्रे लेना पड़ेगा।
तो मैंने यहाँ पे ट्रे लिया है, उसके अंदर जगह खाली होती है, इसके अंदर जगह खाली है। तो इस ट्रे के अंदर सबसे पहले मैं यहाँ वेल्स क्रिएट करूँ। ये कुएँ होते हैं, वेल्स होती है। मतलब पहले मैंने ये ट्रे लिया, इसके अंदर मैंने अगारोस जेल फिलअप किया। ये अगारोस जेल है, फिलअप कर दिया इसके अंदर। बाद में मैंने यहाँ पे वेल्स क्रिएट किए, ये वेल्स है, ये वेल्स ज़रूरी होते हैं। ये एक्चुअली कॉम्स के कॉम्स की वजह से जेल्स यहाँ क्रिएट करना पड़ता है। मतलब कॉम से हम इसको जेल क्रिएट कर, सॉरी अपने वेल्स क्रिएट करते हैं। एक कॉम रहता है, एक इंस्ट्रूमेंट है वो, एक डिवाइस है सॉरी, उसकी वजह से यहाँ पे वेल्स क्रिएट होते हैं। उसके बाद में अगारो जेल हुआ, उसके बाद में वेल्स हुए, बाद में हम थोड़ा सर्किट बनाते हैं। ऊपर जो चार्ज होगा ये निगेटिव चार्ज होगा और यहाँ होगा पॉजिटिव चार्ज। ओके, तो यहाँ पॉजिटिव चार्ज रहता है, एनोड रहता है, ये कैथोड रहता है। और इनको हम ज्वाइन करते हैं बैटरी से, निगेटिव पॉजिटिव को ज्वाइन करते हैं बैटरी से। उसके बाद करना क्या है देखो, अब हमारे पास डीएनए के टुकड़े हैं, फ्रेगमेंट्स ऑफ डीएनए। ओके, इन टुकड़ों को, ये डीएनए के फ्रेगमेंट्स हैं, इन टुकड़ों को हमें अभी लोड करना है, लोड करना है इस वेल्स के अंदर। तो हमने वन बाय वन ये डीएनए के टुकड़े यहाँ लोड किए। पहले मैंने यहाँ पे लोड किया, बाद में मैंने यहाँ पे लोड किया, बाद में यहाँ पे लोड किया। इनके अंदर मैंने डीएनए के फ्रेगमेंट्स पूरी तरह से लोड कर दिए। अभी आप एक काम करो, डीएनए लोड हुआ एक बार, अब आप बैटरी को ऑन कर दो। जैसे आपने बैटरी को ऑन किया, उसकी वजह से क्या होगा देखिए, आप सभी जानते हैं डीएनए जो होता है, कौन सा चार्ज है डीएनए के ऊपर, निगेटिव, because DNA के अंदर कौन है, फॉस्फेट एक रहता है, फॉस्फोरिक एसिड। ओके, डीएनए का स्ट्रक्चर में हमने पढ़ा था न्यूक्लियोटाइड के अंदर फॉस्फेट होता है, उस पर निगेटिव चार्ज बिलोंग करता है। तो डीएनए पे हुआ निगेटिव चार्ज, इसके अपोज में कौन सा चार्ज है, पॉजिटिव। आपने बैटरी तो ऑन कर दी है, उसकी वजह से जो डीएनए है ये डीएनए रन करेंगे टुवर्ड्स the positive charge. जब ये डीएनए यहाँ पे रन करेंगे तो मैं आपको पहले ही कहा था कि अगारोस जेल जो है उसमें पोरोसिटी ज़्यादा है, उसमें थोड़े लार्ज पोर्स होते हैं, उनकी उस पोर्स के अंदर से डीएनए ट्रैवलिंग करेंगे, ऐसे डीएनए जो है ट्रैवलिंग करेंगे, जैसे कोई स्पंज की तरह। जैसे स्पंज होता है उसके अंदर से बहुत सारे पोर्स होते हैं, वहाँ से वाटर, ओके, बाकी चीज़ें जो है उसके लेवल से वो ट्रैवल हो सकती है। जैसे वहाँ तो एयर ट्रैवल करेगी, वाटर भी ट्रैवल करेगा। सेम चीज़ यहाँ पे होगी, अगारोस जेल से डीएनए ट्रैवल करेगा तो उसमें क्या होगा, जो सबसे पहले, सबसे पहले का अंदर, सबसे पहले का मतलब है पॉजिटिव चार्ज की तरफ जो फर्स्टली आया वो स्मॉलेस्ट डीएनए होगा। मतलब जिसकी साइज़ छोटी होगी वो सबसे पहले पहुंचेगा पॉजिटिव की तरफ, जिसकी साइज़ थोड़ी बड़ी होगी वो पीछे रह जाएंगे, और जो उससे भी बड़े रहेंगे वो सबसे आखिरकार आपको यहाँ में मिलेगा। मतलब आपको यहाँ पे, आपको यहाँ पे तीन तरह के बैंड्स दिख रहे हैं, मैं इसे बैंड्स कहूँगा। Okay, it's a DNA fragment bands. तो ये जो डीएनए फ्रेगमेंट्स है ये आपको तीन लेवल से मिलेंगे। जो सबसे आखिरी में जो लेवल है वो लार्जेस्ट डीएनए है लेंथ के हिसाब से। ओके, वो पीछे रह गए क्योंकि उसकी लेंथ ज़्यादा होने की वजह से वो ज़्यादा ट्रैवल नहीं कर पाए, उनको रेजिस्ट किया गया, रोका गया। जो सबसे छोटे डीएनए हैं उनकी साइज़ छोटी होने की वजह से वो होल से इजीली जा पाए थे। ओके, इसीलिए यहाँ पे जो छोटे डीएनए हैं वो पॉजिटिव चार्ज की तरफ मूव हो चुके थे। तो अब तो ये पूरा हो चुका है, डीएनए जो है वो सेपरेट हो चुके हैं। अभी इनको मुझे देखना है। अब इनको कैसे देखना पड़ेगा, इसके लिए हमें यहाँ पे यूज़ करना पड़ेगा जो मैंने आपको कहा था वहाँ पे ई टी बी आर और यूवी लाइट। हम एक काम करते हैं, हम क्या करेंगे, इस डीएनए को, अ, सीन करने के लिए, अ, देखने के लिए हम इनके ऊपर जो है वो स्टेन यूज़ करते हैं। उस स्टेन का नाम तो DNA are stain by E T B R, NCERT के अंदर नाम दें इसका इथिडियम ब्रोमाइड करके। तो हमने इनके ऊपर स्टेन, इनको स्टेन किया, अ, इथिडियम ब्रोमाइड से। उसके बाद आप इनके ऊपर नेक्स्ट पता है क्या होगा, इनके ऊपर आप यूवी लाइट जो है उसे एक्सपोज करोगे। मतलब आपने इसके ऊपर पहले इनको स्टेन किया ई टी बी आर से, उसके बाद आपने इसके ऊपर यूवी लाइट जो है, अ, प्रॉपरली लगा दिए, यूवी लाइट में एक्सपोज कर दिए। ओके, जैसे आपने इसके ऊपर यूवी लाइट को एक्सपोज कर दिए तो पता है आपको यहाँ पे जो डीएनए दिखाई देंगे वो ऑरेंज कलर के दिखाई देंगे। So you can see the DNA specially orange colour, आपको वहाँ पे ऑरेंज कलर के फ्रेगमेंट्स मिलेंगे। तीन चीज़ें याद रखो, आपने इसके ऊपर ई टी बी आर किया, स्टेनिंग किया, डीएनए फ्रेगमेंट्स को स्टेनिंग किया, यूवी लाइट से एक्सपोज किया बाद में, तो आपको ऑरेंज कलर के यहाँ पे फ्रेगमेंट्स दिखाई देंगे। तो आपको उनकी जो लोकेशन है एक्चुअली वो दिखाई देगी और प्रॉपरली सेपरेट हो चुके हैं, स्मॉलेस्ट एंड लार्जेस्ट, वो भी आपको अच्छे से दिखाई देंगे। ओके, यहाँ पे हमारी बात फिनिश हुई। आगे देखिए क्या कहता है एनसीईआरटी। एनसीईआरटी ने आगे ये कहा है कि जो यहाँ पे फ्रेगमेंट्स है, अब इन फ्रेगमेंट्स को यहाँ से अलग करना है, मतलब इनको जेल से अलग करना है, क्योंकि ये पूरा अगारोज जेल है, उनको अलग करो। सो आइसोलेशन या एक्सट्रैक्शन, तो हम क्या करेंगे, हम इन टुकड़ों को यहाँ से कट करेंगे, मतलब जेल से कट ही करना पड़ेगा। तो हम इसको टुकड़ों को कट करेंगे, कट करने के बाद आइसोलेट करेंगे। तो उस प्रक्रिया को हम कहते हैं Elution. What we call as elution. That's a separation, या we call it a, it's a isolation of the DNA from the gel. Gel से डीएनए को आप बाहर निकालिए, it's a elutions. ये बात समझ में आ गई। अब जो डीएनए के फ्रैगमेंट्स के डीएनए फ्रैगमेंट्स जो आपको दिख रहे हैं, अब ये बाहर आ गए हैं। बाहर आने के बाद जैसे आपको पता है ये आ, इनकी लेंथ ज़्यादा है, इनकी लेंथ कम है, ये मिडल में आते हैं। ओके, अब ये जो फ्रैगमेंट्स है, इन फ्रैगमेंट्स का यूज़ क्या होगा, मतलब हमने सेपरेशन क्यों किया, अब इसका यूज़ क्या होगा, यूज़ होगा आरडीएनए टेक्नोलॉजी। हम क्या करेंगे, हम प्रॉपरली हर फ्रैगमेंट्स को हम वहाँ पे यूज़ करेंगे। कैसे, अब वहाँ पे आप ले सकते हैं वेक्टर, मतलब एज अ प्लाज्मिड ले सकते हैं। तो आपने यहाँ पे वेक्टर लिया, वेक्टर मतलब एज अ प्लाज्मिड लिया, और हर फ्रैगमेंट्स को, जैसे कि यहाँ पे वन नंबर का फ्रैगमेंट्स है, वन नंबर का फ्रैगमेंट्स आपने यहाँ पे ज्वाइन किया, ये वन नंबर का फ्रैगमेंट ज्वाइन किया, दैट्स आरडीएनए टेक्नोलॉजी। उसके बाद में आपने सेकंड नंबर का फ्रैगमेंट ज्वाइन किया, ऐसे करते करते आपने four five six seven eight nine, जैसे आपने यहाँ पे नौ नंबर का फ्रैगमेंट ज्वाइन किया। इस प्रकार आप यहाँ पे इन टुकड़ों का यूज़ करके आरडीएनए टेक्नोलॉजी परफॉर्म कर रहे हैं। ओके, तो ये कुछ एनसीईआरटी के पॉइंट्स है, उसे अच्छे से याद रखना। और ये पूरा जो टेक्निक है वो है Gel Electrophoresis. इसमें मैंने आपको कहा अगारो जेल का यूज़ हो रहा है, और दूसरा मैंने आपसे ये कहा इसी में कि यहाँ पे इलेक्ट्रिक करंट का भी यूज़ हो रहा है, दैट्स Electrophoresis. ओके, इसके पॉइंट एक बार समझ लीजिए। हमने एक ट्रे लिया, उसके अंदर अगारो जेल फिलअप किया, उसके बाद में हमने यहाँ पे वेल्स क्रिएट किए, वेल्स के अंदर हमने डीएनए को लोड किया, डीएनए फ्रैगमेंट जो हमने डीएनए के टुकड़े किए थे वो, उसके बाद में करंट ऑन किया, करंट ऑन होने से जो है ये टुकड़े जो है towards the anode, towards the positive charge move होते रहे। जो छोटे टुकड़े हैं वो आगे पाएंगे आप, और जो बड़े टुकड़े हैं वो पीछे मिलेंगे आपको। गॉट इट। इनको देखने के लिए इनको स्टेन करना पड़ता है, स्टेन ई टी बी आर से होता है। उसके बाद इनको हम एक्सपोज करेंगे यूवी लाइट से। यूवी लाइट से एक्सपोज करने के बाद आपको वो ऑरेंज कलर के दिखाई देंगे, ऑरेंज कलर के बैंड्स दिखाई देंगे। उसके बाद आपको इन टुकड़ों को अलग करना है, अलग करने का मतलब है इल्यूजन करना है। उसके बाद, उसके बाद इल्यूशन करना है। उसके बाद इन टुकड़ों का यूज़ करके आपको वन बाय वन वेक्टर के अंदर फिलअप करते R D N technology fulfil करनी है। ओके, तो बच्चों इस तरह हमारा जो कंप्लीट हुआ अभी वो है Gel Electrophoresis, और उसमें हमने जो टॉपिक कंप्लीट किया वो था हमारा separation and isolation of DNA fragments. Okay.